Hello everyone, my name is AISHWARYA MISHRA. Welcome back to my YouTube channel Radiation Technology. हमने हमारे प्रीवियस वीडियोस में कंप्यूटेड रेडियोग्राफी पढ़ी थी। हमने देखा था कि कन्वेंशनल यानी जो हम पहले रेडियोग्राफी करते थे फिल्म स्क्रीन रेडियोग्राफी, जिसके अंदर हम कैसेट से फिल्म निकालते थे डार्क रूम के अंदर और उसके बाद प्रोसेस करते थे, उसको, उसके एडवांटेज के साथ साथ हमें और एडवांटेज मिले यानी कम टाइम कंज्यूमिंग हो, उसके लिए हमने कंप्यूटराइज्ड रेडियोग्राफी को हमने देखा था। हम देख चुके थे कंप्यूटराइज्ड रेडियोग्राफी में भी एक स्क्रीन की ज़रूरत होती है, पीएसपी स्क्रीन की, ठीक है, यानी फोटो स्टिमुलेबल फॉस्फर की। इसके अंदर हमें डार्क रूम की नीड नहीं होती, बट कैसेट की नीड हमें फिर भी होती है। तो अब उस, उस चीज़ से भी उभरने के लिए, उस चीज़ को भी ओवर तो करने के लिए हमने एक नेक्स्ट स्टेप लिया जिसे हम कहते हैं DIGITAL RADIOGRAPHY, ठीक है। इसके अंदर क्या था कि आप ना ही तो आपको कोई सिल्वर हैलाइड फिल्म, यानी जैसे कि हमें डार्क रूम के अंदर डार्क जिसका प्रोसेस हमको डार्क रूम में करना पड़े, यानी कन्वेंशनल में जैसा होता था, ना तो वो हमें वो चाहिए और ना ही पीएसपी स्क्रीन चाहिए, यानी जैसे कि हमने सीआर यानी कंप्यूटराइज्ड रेडियोग्राफी में पढ़ा था कि उसके अंदर कैसेट के अंदर पीएसपी स्क्रीन होती है, तो ऐसा कुछ नहीं चाहिए होता है। तो वो उसमें सिर्फ एक डिटेक्टर होता है, ठीक है। आपको कोई कैसेट की नीड नहीं होती, आपको बाबा कैसेट उठानी नहीं होती है, सिर्फ डिटेक्टर के ऊपर आपको पोजिशनिंग करती, करनी होती है। तो ये होती है DIGITAL RADIOGRAPHY. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोनों डीआरटी यानी डिप्लोमा बैच के लिए और बीआरटी यानी बैचलर डिग्री वालों के लिए, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड इन एवरी ईयर हमेशा इस साल हमेशा इस क्वेश्चन का कुछ ना कुछ पूछा जाता है, या तो ये शॉर्ट नोट में पूछा जाएगा पाँच नंबर का, या फिर ये बीस नंबर का पूछा जाएगा पूरा का पूरा लॉन्ग क्वेश्चन में, ठीक है। अभी भी जो आरपीएमसी दो, दो हज़ार सत्रह अठारह बैच के जो पेपर हुए हैं सेकेंड ईयर के, Recent ADVANCES का कल ही पेपर हुआ है, उसके अंदर भी DIGITAL RADIOGRAPHY को पूछा गया है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, नंबर गेनिंग टॉपिक है, तो आपको अच्छे से पढ़ना है और आप इसमें अच्छा कर भी सकते हैं, क्योंकि अगर आप, अगर प्रैक्टिस वाली जगह पे हैं, जैसे कि अगर आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज, अच्छे कॉलेज में हैं जहाँ पे प्रैक्टिस होती है, तो आपको DR वहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। तो आप, आ, हम इसको स्टडी करते हैं। What is digital radiography? It is a technique in which conventional silver halide film और PSP screen like radiation receptor are replaced by photo electronic receptor. यानी कि जो कन्वेंशनल सिल्वर हैलाइड फिल्म जो कि डार्क रूम में यूज होती है, डार्क रूम के में प्रोसेस होता था इसका, और पीएसपी स्क्रीन, जो पीएसपी स्क्रीन मैंने बताई सीआर में यूज करते हैं, ऐसे रेडिएशन रिसेप्टर की जगह, रेडिएशन रिसेप्टर मतलब जहाँ पे रेडिएशन को रिसीव करने वाले, यही होते थे रेडिएशन को रिसीव करने वाले, ठीक है, एक्सपोज आप इन्हीं पे करते थे, तो इनकी जगह उनको रिप्लेस कर दिया किसके द्वारा, फोटो इलेक्ट्रॉनिक रिसेप्टर के द्वारा। ये फोटो इलेक्ट्रॉनिक रिसेप्टर को हम डिटेक्टर भी कहते हैं। तो सिल्वर हैलाइड फिल्म और पीएसपी स्क्रीन को रिप्लेस कर दिया है फोटो इलेक्ट्रॉनिक रिसेप्टर के द्वारा, जो कि which is connected directly to computer, जो कि डायरेक्टली कंप्यूटर के द्वारा कनेक्ट होते हैं, यानी कैसेट की आपको कोई नीड ही नहीं है। तो ये एक ऐसी टेक्निक थी जिसके अंदर कन्वेंशनल सिल्वर हैलाइड फिल्म और पीएसपी स्क्रीन को फोटो इलेक्ट्रॉनिक रिसेप्टर के द्वारा रिप्लेस कर दिया गया था। Most recent advance technology for radiography, radiography में अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा एडवांस्ड टेक्नोलॉजी है ये DIGITAL RADIOGRAPHY, ठीक है।
जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम Recent ADVANCES की जो टॉपिक्स है वो एक सीरीज वाइज पढ़ेंगे कि पहले उसका इंट्रोडक्शन, देन प्रिंसिपल, फिर कंपोनेंट्स और फिर एडवांटेज डिसएडवांटेज, ये सब चीज़ें, ठीक है। तो अभी हम, हमें, हमने उसका इंट्रोडक्शन पढ़ लिया, what is D R, then next question is principle of digital radiography, ठीक है। अब प्रिंसिपल क्या है, किस प्रिंसिपल पे ये काम कर रहा है। X-ray signals can be digitized by using detector, कि डिटेक्टर का यूज़ करके आप उस एक्सरे सिग्नल जो आपको मिले उसको डिजिटाइज कर सकते हो, यानी उसका डिजिटिफिकेशन कर सकते हो, ठीक है। Firstly x-ray falls on detector. सबसे पहले क्या होगा, एक्सरे डिटेक्टर पे आएगा, जो कि हमने फोटो इलेक्ट्रॉनिक रिसेप्टर है, DR में यूज होता है। ये क्या करेगा, इन एक्सरेज को कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में, ठीक है। ये डिटेक्टर ने क्या किया, जो एक्सरेज आए उनको इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में इसने कन्वर्ट कर दिया। अब ये इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल जो होंगे वो गिरेंगे किसके ऊपर, टीएफटी या सीसीडी। टीएफटी यानी thin, thin film transistor, CCD यानी चार्ज्ड कपल डिवाइस। ये आपको बाद में बताऊंगी कंपोनेंट्स में कि क्या होते हैं टीएफटी और सीसीडी, ये इंपॉर्टेंट भी बहुत है, ठीक है। तो उसमें ये क्या करते हैं, अभी आप इनका सिर्फ काम देखो कि क्या करते हैं। ये टीएफटी और सीसीडी क्या करेंगे, ये इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल को कन्वर्ट कर देंगे डिजिटल सिग्नल में, जो कि हमें कंप्यूटर के ऊपर शोन हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब होता है, ये होता है DIGITAL RADIOGRAPHY का प्रिंसिपल। इसके अंदर हम डिटेक्टर और टीएफटी या सीसीडी यूज़ कर सकते हैं, जो कि डिटेक्टर क्या करेगा, एक्सरे को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट करेगा और टीएफटी क्या करेगा, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा। तो this is the principle of digital radiography. ये बहुत शॉर्ट है, अगर आपके एग्जाम में अगर देखा जाए तो आपको ये डायग्राम बना के आना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डायग्राम बना दोगे तो ये नंबर गेनिंग प्रोसेस होता है। डायग्राम आपको थोड़े थोड़े, क्योंकि अपने रेडियोग्राफी में डायग्राम्स नहीं होते हैं, बहुत कम होते हैं, तो आप अगर इस टाइप के छोटे छोटे डायग्राम्स भी बना दोगे तो नंबर गेनिंग होते हैं, ठीक है। तो ये होगा प्रिंसिपल ऑफ DIGITAL RADIOGRAPHY की इसमें दो चीज़ यूज हुई है, डिटेक्टर और टीएफटी या सीसीडी। टीएफटी भी यूज़ कर सकते हो और सीसीडी भी यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगी बाद में कि आप टीएफटी कहाँ यूज़ कर सकते हो और सीसीडी कहाँ यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अभी आप, अभी तक आपको ये ध्यान रखना है प्रिंसिपल के अंदर। नेक्स्ट आता है कंपोनेंट्स ऑफ DR. अभी हमने पढ़ चुके हैं कि क्या होता है उसका प्रिंसिपल। अब कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं। एक तो होता है एक्सरे इक्विपमेंट, कि किस कि, किससे एक्सरे प्रोड्यूस हो रही है, वो कि आपको पता है हर, अभी तक हर टाइप की रेडियोग्राफी हर टाइप की Recent ADVANCES में सेम होती है। जैसे कन्वेंशनल में थी एक्सरे ट्यूब, वही एनोड कैथोड, वही सब चीज़ें सीआर में होगी, वही सब चीज़ें DR में होगी। नेक्स्ट जो उसका इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है डिटेक्टर, ठीक है। कौन कौन सा डिटेक्टर होता है, TFT thin film transistor, CCD charged couple device and computer system, ठीक है। कौन से कंप्यूटर पे, कैसे कंप्यूटर पे वर्क हो रहा है, ठीक है। और ये, ये, ये जो तीनों चीज़ें हैं, डिटेक्टर, टीएफटी और सीसीडी, तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन तीनों को आप बहुत अच्छे से समझिएगा, ठीक है। तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स वाला है, बट फिर भी मैं आपको समझा दूंगी, पूरी पूरी कोशिश करूंगी कि आपको तीनों चीज़ें समझ में आए।
तो फर्स्ट जो है एक्सरे इक्विपमेंट में, इसमें देखो हमें क्योंकि ये कंपोनेंट का नाम दिया हुआ है तो आपको थोड़ा बहुत लिखना पड़ेगा, तो मैं आपको सिर्फ इसमें वही बता रही हूँ। In x-ray machine same as conventional x-ray machine has been use, जो कि कन्वेंशनल में यूज़ की गई थी एक्सरे मशीन, वही आ, क्या होता है एक्सरे मशीन में एक्सरे ट्यूब होती है, एक्सरे ट्यूब में एनोड कैथोड ये सब चीज़ें होती है, तो वही एक्सरे मशीन इसके अंदर यूज़ करेंगे। अगर आपसे अलग से पूछा जाए कि एक्सरे इक्विपमेंट बताइए DR का, जबकि ऐसा क्वेश्चन कभी आया हुआ नहीं है, बट अगर कभी आता है तो आप पूरा उसको एक्सरे जो ट्यूब है उसको डिटेल में लिख देंगे। बाकी ऐसा क्वेश्चन कभी भी नहीं आया हुआ है अभी तक, ठीक है। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि इसके अंदर एक्सरे मशीन वही यूज़ होती है जो कन्वेंशनल में यूज़ करते थे या फिर जो सीआर में यूज़ करते थे, ठीक है। इसके अलावा इसमें एक ये चीज़ है कि high power generation generator use होते हैं इसके अंदर, ठीक है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट जो आपका कंपोनेंट होता है वो डिटेक्टर होता है। डिटेक्टर का मेन काम क्या होता है, जैसा कि हमने प्रिंसिपल में देखा था कि डिटेक्टर का मेन काम क्या होता है, एक्सरे सिग्नल को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट करना। क्या होता है, एक्सरे सिग्नल को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट करना, ये हम पहले उसमें देख चुके हैं प्रिंसिपल में। The main function of detector is conversion of x-ray signal into electronic signal. अब होता है टाइप्स ऑफ डिटेक्टर। ये दो टाइप के डिटेक्टर आपको मिल सकते हैं, एक तो इनडायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर जिसको हम कहते हैं आईडीआर, और होता है डायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर जिसको कहते हैं डीडीआर, ठीक है। अब इनडायरेक्ट कैसे होगा और डायरेक्ट कैसे होगा वो हम देखते हैं आगे। अब जो नेक्स्ट होता है वो इनडायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि आ, मैंने बताया डिटेक्टर दो टाइप के होते हैं, इनडायरेक्ट और डायरेक्ट। इनडायरेक्ट में क्या होता है, ये किसका बना हुआ होता है, scintillation phosphor amorphous silicon photodiode, ठीक है, कि सिंटिलेशन फॉस्फर का बना होता है और सिलिकॉन फोटोडायोड का बना होता है, ठीक है। तो अब होता है सिंटिलेशन क्रिस्टल यूज्ड, कौन सा सिंटिलेशन क्रिस्टल कौन सा यूज हो रहा है, थैलियम एक्टिवेटेड सीजियम आयोडाइड। आपको ये दोनों नाम याद रखने, कौन कौन से सिंटिलेशन क्रिस्टल यूज होते हैं, ठीक है। थैलियम एक्टिवेटेड यानी जो आप रेशो करके टीएल लिख रहे हो ना, इसका मतलब है कि थैलियम को मतलब इस एक्टिवेट एक्टिवेटर की तरह इस्तेमाल किया हुआ है सीजियम आयोडाइड के क्रिस्टल में, कि सीजियम आयोडाइड का क्रिस्टल है उसके अंदर थोड़ा सा थैलियम डाला हुआ है ताकि वो ज़्यादा अच्छे से वर्क कर सके, ठीक है। तो thallium activated caesium iodide and terbium activated gadolinium oxysulphide, यानी गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फाइड का क्रिस्टल है जिसके अंदर टर्बियम को आपने डाला हुआ है टू एज एन एक्टिवेटर, ठीक है। तो ये दो क्रिस्टल यूज हम कर सकते हैं, इसके दोनों के नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। अब सिंटिलेशन क्रिस्टल का काम क्या होता है, एक्सरे सिग्नल को लाइट फोटोन्स में कन्वर्ट करना, ठीक है। क्या करेगा ये, जो भी एक्सरे सिग्नल आएगा उसको लाइट फोटोन्स के अंदर या विजिबल लाइट सिग्नल के अंदर कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। ये काम होता है सिंटिलेशन क्रिस्टल का, ठीक है। नेक्स्ट जो फोटोडायोड इसके अंदर यूज हो रहा है, इनडायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर में दो चीज़ है ना, एक तो सिंटिलेशन क्रिस्टल है, दूसरा फोटोडायोड है, ठीक है। तो ये दोनों का काम अलग अलग है। फाइनली पूरा काम जो आईडीआर का वो होता है एक्सरे सिग्नल से इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट करना, लेकिन बीच में कौन से स्टेप्स आते हैं ये बताते हैं इसके कंपोनेंट्स। तो क्रिस्टल ने क्या किया, जो एक्सरे सिग्नल आया उसको लाइट फोटॉन्स में कन्वर्ट कर दिया। अब फोटोडायोड क्या करेगा, ये लाइट सिग्नल जो आपको इसको मिले हैं वो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। तो ये फोटोडायोड किसका बना होता है, अमॉर्फस सिलिकॉन।
जो सिलिकॉन धातु होता है उसको अमॉर्फस रूप, अमॉर्फस का मतलब क्या होता है कि ये अनाकार है, अनियत रूप है, मतलब ये किसी भी टाइप के आकार में हो सकता है, अमॉर्फस का मतलब ये होता है, ठीक है। तो अमॉर्फस सिलिकॉन होता है जो कि एक लाइट सेंसिटिव मटेरियल होता है, उसको हम यूज करते हैं as photodiode in indirect digital detector, ठीक है। तो अमॉर्फस सिलिकॉन हमने यूज किया है फोटोडायोड के लिए। इसका काम क्या है, लाइट सिग्नल को इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट करना। ये होता है इनडायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर। अब आप देखो इनडायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर में क्या हुआ है कि ये इसमें दो प्लेट्स मान लो एक तरीके से, ठीक है। ये एक प्लेट है सिलिक सिंटिलेशन क्रिस्टल की, यानी caesium activated, thallium activated, caesium iodide या फिर टर्बियम एक्टिवेटेड गैडोलिनियम ऑक्सीसल्फाइड। ये है सिंटिलेशन क्रिस्टल और ये है फोटोडायोड जिस जो किसका बना होता है, अमॉर्फस सिलिकॉन का, ठीक है। तो अब इसमें क्या हुआ है, काम इसका आपने पता है डिटेक्टर का काम क्या होता है, डिटेक्टर करता है एक्सरे को कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में, ठीक है। अब इसमें दो स्टेप है, सिंटिलेशन क्रिस्टल क्या करेगा, एक्सरे को आने के बाद में कन्वर्ट कर देगा फोटोन्स के अंदर, लाइट फोटोन्स के अंदर, ठीक है। अब ये फोटोडायोड क्या करेगा, इन फोटोन्स को कन्वर्ट करेगा इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल के अंदर। तो इवेंचुअली काम तो वही हो रहा है, बट दो स्टेप्स हो रहे हैं, वो किसके कारण, इसके दो कंपोनेंट्स के कारण, ठीक है। तो ये होता है इनडायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर, ठीक है। समझ में आया इसके कंपोनेंट्स, इनको याद में रखना है। अब जो नेक्स्ट होता है वो होता है डायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर, ठीक है, DR. इसमें क्या होगा, इसमें हम क्या यूज कर रहे हैं, amorphous selenium photo conducting material. कि अब इसमें क्या यूज किया है, सेलेनियम। उसके अंदर इसको, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, इसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं सेलेनियम और सिलिकॉन के अंदर। सिलिकॉन आप यूज कर रहे हो आईडीआर में, इनडायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर में, और सेलेनियम आप यूज कर रहे हो डीडीआर में, यानी डायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर में, ठीक है। तो सेलेनियम की फोटो कंडक्टिंग मटेरियल आपने यूज किया है, जो क्या करेगा, सॉरी एक्सरे फोटोन्स को, लाइट फोटोन्स नहीं, एक्सरे फोटोन्स को डायरेक्ट कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स के अंदर, ठीक है। इसमें कोई बीच की स्टेप नहीं आएगी कि एक्सरे से कोई लाइट फोटो नहीं निकलेंगे, सीधा का सीधा एक्सरे जो है वो कन्वर्ट हो जाएंगे इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल के अंदर, ठीक है। तो ये होता है डायरेक्ट डिजिटल डिटेक्टर का काम। ये हो गया डिटेक्टर, दो टाइप के डिटेक्टर हो गए। अब हम आगे देखेंगे टीएफटी। तो अब हमारे जो नेक्स्ट क्लासेस में हम क्या क्या करने वाले हैं, टीएफटी जो उसके नेक्स्ट कंपोनेंट्स है, thin film transistor, CCD, charge couple device और उसके अलावा कंप्यूटर सिस्टम्स, ठीक है। ये हम पढ़ेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में DR की में, ठीक है। इसके अलावा हम उसके बाद में देखेंगे इसका वर्किंग कैसे करता है, एडवांटेज डिसएडवांटेज, वो हम सब देखेंगे। इसके अलावा मैं आज आपके सामने एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करने वाली हूँ। अगर वैसे तो मुझे पता है ये पैरामेडिकल का चैनल है, यानी डीआरटी बीआरटी का है, तो सब वही स्टूडेंट्स होते हैं, बट कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं इसके बाद में कंपटीशन एग्जाम्स की तैयारी भी कर रहे होते हैं, ठीक है। तो उनके लिए मैं एक न्यूज़ देना चाहती हूँ कि हम हमारा दूसरा चैनल भी एक बना रहे हैं, जिसके अंदर आपको आर एस मतलब जो राजस्थान के जितने भी एग्ज़ाम है, एसएससी, ये सेंट्रल का एग्ज़ाम है, पटवारी, रीट, इन सब के रिगार्डिंग जो भी जनरल साइंस होती है, जनरल साइंस का जो जितना भी पोर्शन होता है वो हम कवर करवाएंगे, ठीक है। इस, इसके अलावा जो नीट है, नीट यूजी, ठीक है, जो पीएमटी होता है, नीट यूजी की जूलॉजी एंड बॉटनी, उसको भी हम कवर करवाएंगे। तो ये हमारा होगा अल, अल, अलग से हम एक चैनल बना रहे हैं जो कि हमारे अगले वीक तक लॉन्च हो जाएगा, उसके अंदर आपको ये सब चीज़ें मिलेगी। तो अगर आप में से कोई कोई भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहा है या फिर आपके भाई बहन या फिर जो भी आपके फ्रेंड्स वगैरह हैं, तो आप हमें बता सकते हैं कि और कौन से कौन से कोर्सेज हमको लाने चाहिए। तो हम एक चैनल बना रहे हैं जिसके अंदर ये सब चीज़ें होगी। इसके अलावा भी आप बता सकते हैं कि किसी कोर्स की आपको स्पेशल जनरल साइंस की या साइंस की, साइंस एंड टेक की अगर आपको कोई भी टाइप की क्लासेज या कोई भी टाइप का कोर्स आपको स्टार्ट करवाना है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। जो भी आपका रिस्पॉन्स रहता है कि हमें ये करना चाहिए ये नहीं करना चाहिए। तो ये एक अलग सा चैनल बनेगा, इस चैनल पे तो अपना सिर्फ RADIATION TECHNOLOGY के हिसाब से ही वीडियोज़ होंगे। So please be continue on this channel and जब हमारा ये चैनल आएगा तो आपको और इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। अभी तक आपको यही बताना है कि अगर आपको कोई अलग से कोर्स तैयार करना है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। Thanks for watching, please like and share.